हेई एब्रीवन वेकम बैक तो मैं चैनल प्रीती राना सो आज मैं करने जारे हूं अपना हेयर करल तो वह भी इस मशीन से इस मशीन का नाम है हेयर कलर नोवा दा पीपल्स चॉइस हेयर कलर आयम तो यह मशीन और इससे मैं अभी बालों को करूंगी सो वीडियो के लास तक बन के यह बाल फेज़ कर लर आएरन मशीन का मैंने तक मैंने इसको यूज करने जा रहे हैं ये कष्ड़ हीम कर दो अब हमें इसको शेयं तक 맞는 में जा और मैंने आपको वंकिंगतों कि James jobs करने जारें कि ए खराब तो नहीं बीच बीच में चेक कर लिनना चाहिए मशीन को सो अभी मैं इसको उपन करती हूं और दिखाऊंगे आपको इसको अपने हेर को करल करके सो अभी यह उपर का प्लास्टिक उठा लेती हूं मतलब हटा देती हूं इसको कैसे हटाना है अरे हाँ चलो यह इस तरीके से इसको निकालना है हैं थो डालते हैं तो फिर इस नेक्स्ट मैं अपकरओंगी इसको हीट आप तो इसको गरम खते हैं थोड़ी देर सो जब यह हो जाएगा थोड़ा सा गरम तो इसको मैं लगाऊंगी इसमें जो है मतलब इसमें आप इंक्रीज या डिक्रीज नहीं कर सकते तो इसमें सेम टेंपरेचर रहता है सो यह वाला जो है मैं अब इस अपने हैर को ना कॉम कर लेते हैं पहले फिर उसके बाद में करूंगी सो यह मैंने कॉम कर लिया है तो इसको पहले फोल्ड कर लेते हैं तो यह मेरी फ्लिक्स है इसको मैंने फोल्ड कर लिया है अभी एक दो मिनट तक इसको रहने दूंगी ताकि यह कर्ल हो जाएं तो मैंने कल शैंपू किया था तो मैंने ऑईल लगाया था तो शैंपू करने से और ऑईल लगाने से बाल अच्छे हो जाते हैं तो आप पहले यूज़ करें देन उसके बाद शैंपू कर सकते हैं आप मॉर्निंग या फिर एक दिन सोने से पहले भी कर सकते हैं तो आपके बाल कर लेते हैं इसको भी एक दो मिनट वेट करेंगे करने के मतलब करने के लिए इसको एक दो मिनट वेट करेंगे तो देखते हैं इसका क्या का रिस्पॉंस है अभी तक तो मैंने इससे कल नहीं किया था और जब कहीं बाहर जाते हैं मेकप आर्टिस्स करके देते हैं मेकप तो उसमें वो कल करते हैं तो बहुत ही अच्छे लगते हैं सो मैंने भी डिसाइड कि मतलब मुझे भी एक पर्चिस कल लेना चाहिए तो यह व कि में व क्छे जए अगर इसके बाद एक लाइड और नहीं वी तो फिर मैं नहीं करोंगी कि जिसको देख लेते हूं यह किस काम का है भई मेरेको तो समझ में ही नहीं आ किसी को पता हो ना तो कमेंट में जरूर बता देना मुझे ये किस काम के लिए आता है तो आगे मुझे लग रहा था कि नहीं हो पाएंगे कल बट ये काम कर रही है सो जल्दी जल्दी से इनको करते हैं और ये पूरा अच्छे तरीके से हो जाए मेरे हैर कर तब तक मैं इस तरह कौम मान लेती हूं इस तरफ के मैंने कौम कर लिए हैं और ये वाले जो है कल कर रही हूं अब इनको निकाल लेते में तो बाल करा हो जाएंगे इस तरह के से एक बार और करना चाहिए इनको हुँ ये तो आई नहीं रहे हैं हुँ मुझे आता नहीं है इसको फर्ल करना इसको फर्स ट्राइम कर दी हम इसको मैं इसको उपन कर लिया है तो जाओ जन्दी से वान टू ट्री 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 चलोच चलो उपन कर उसको उसको उपन कर दो जब उसको उपन कर दो पॉर्शन में तो कल हो चुका बढ़ हाफ अब बचा हुआ है तो इसको भी मैं कल कर लेती हुए फर्स्ट मैंने ट्राय किया था बट अच्छे से हुआ नी तो इसको मैं दुबारा से करूंगी ताकि अच्छे लगें कर्ल्स मेरे तो पहले तो अपने बालों को थोड़ा सा मतलब अलग कर लेते हैं अब मैं इसको फिर से ट्राय कर फिर जो है अच्छे से कल नहीं हो पा रहे हैं तो नेक्स टाइम और अच्छे से ट्राइ करूंगी बट पता चल कि मुझे कैसे वह करता है तो इसको एक दो मिनट वेट करना है दन उसके बाद इसको ओपन कर लेंगे हम तो जादा देर तक नहीं रखना है नहीं तो कहीं पता चल रहा बाल ही जड़के आ जाएं और बाल जल जाएं तो वैसे इसका टेंपरेचर सेम ही रहता है तो टच ना करें इसको बिकॉज एक दो बार तो मुझे ही मतलब लग चुका है जल चुका है मेरा हाथ है यह तो इतना नहीं हो पाए सो नेक्स्ट और कर लेते हैं पर वाले हैर को करते पले पद्लेप्ले फ्लिक्स लिंगे बच में मोटे मोटे ले रखे है। मैं अजधना ट्रायल करी हUI कि यह होता है सो अच्छा लगेगा लुक यह तो ऐसे भी मेरे बाद जो है मतलब ना सिलकी है ना करल में है मतलब मीडियम में है फ्लेयर्ड हैर्स है मेरे तो अच्छे लगेंगे कर्स पर तो इसको दो तीन मिनट वेट करूँगी फिर उसके बाद मैं इसको ओपन कर लूँगी तो इसके लिए आपको एक परसन के जरुद और पड़ेगी जो आपके हेर को करल कर सके क्हीं एक से तो मैं जरूर ले सकते हैं अगर आपको नहीं आता सो इससाइड वाली भी नहीं फाही तो अभी इसको हाफ-ाफ कर लेते हैं तो शायद हो जाए तो फिर से मैं इसको हाफ करके जो है करल करूंगी तो इसको मैं फोल्ड ऑन कर रही हूं अपने हेर करलर पे तो ट्राइ करके देख रही हूं हो जाता है या नहीं हम अभी वेट करो वेट करो देखते हैं अभी यह हो पाता कि नहीं शायद मैंने ओईल जादा लगा रखा था तो इस वज़े से नहीं हो पा रहा है हम यह भी नहीं हुआ बहुत मेहनत करनी पड़ती है बालों को कल करने के लिए तो उपर के कर ले तो यह साइड वाले तो नहीं हुए तो उपर का ही कर लेते हैं अच्छे से कर अभी एफोल्ड हो रहा है हम इसको थोड़ा समय है इसको नो मोड के ना ऐसे करूंगी इस तरीके से तब हो जाए गई हम अब बिल्कुल ठीक बैठा है कि इसको तो तीन मेंट वेट करेंगे फिर इसके बाद देखते हैं इसको क्या है रिस्मांस एक साइड तो हो गया अब टेक साइड नहीं हो पारा पता नहीं क्यों नहीं हो पारा अब इसको मैं उपन करके देखती हूं मैंने हाफ बालों को कर लिया है और यहाफ पोर्शन बचा रहा है तो अब इसको जल्दी से कर लेते हैं कर जल्दी हो जाब भाई अब इसको ओपन कर देते हूं ताकि यह मेरे बालों को ना जलाए इस तरीके से हो गए तो और विचे हैं इनको भी कर लेते हैं इसको मोटा मोटा लेजी हो ताकि यह जल्दी जल्दी से हो जाए मसीन जो है बहुत ज्यादा गरम हो चुकी है कर वाल होने वाले हैं मेरे कर हो चुके हैं अभी मैं इसको ओपन करके दिखा रही हूं आपको यह हो चुके हैं यह जो फ्रेंट वाली फ्लिक्स हैं इनको भी कर लेते हूं कम्प्लीट होने जा रहा है यह हम् कर दिया था और यह 250 रुपीज की मिली थी मुझे तो मैंने सोचा इसको लेना चाहिए अच्छा मिल रहा है तो मुझे इसको रखे रखे अच्छा मुझे तो अब ही तक मैंने इसका ट्राइ नहीं किया तो आज मैं यह ट्राइल किया मैंने बड़िया लगा तो यह नेक्स राली फ्लिक्स जो है यह हो जाए बस और इसके बाद नहीं चाहिए मुझे कर्ल क्योंकि मैंने अल्रेडी कर्ल कर लिया है यह देखिए ओ माई गड़ सो यह हो गए कर्ण हम अब इसको बंद कर दो सो गाइज यह हो चुके हैं हेर कस तो आप इसको पार्टी वेयर या फिर एथनीक वेयर पे भी इस ताइब के हेर्स रख सकते हैं और कैजूल में भी अच्छे लगेंगे सो सो गाइज मैंने तो अपने बालों को कर्ल कर लिया है और यह लुक आपको कैसा लग रहा मुझपे कमेंट ज़रू बताए और एरिंग तुम्हें पहने लिए बिकास काम में कुछ नहीं पहन लेते हैं तो इसको पहन लेते हैं तो कैसा लग रहा है मेरा लुक कर लिया लुक कमेंट में ज़रू बताएं दोस्तों यह लुक आपको कैसा लग रहा और इंट्रस्टिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर कर दें और मिलते हैं आपको अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई करें